हेलो दोस्तों, नमस्कार। Bright Way Teachingcentre के Youtube चैनल पे आपका स्वागत है। आज हम लोग CLASS 11th के History का Chapter- 1 FROM THE BEGINNING OF TIME, समय की शुरुआत से Part 3 पढ़ने जा रहे हैं। इस चैप्टर में हम लोग तीन प्रोमिनेंट टॉपिक्स को कवर करेंगे। पहला टॉपिक होगा modes of communication, language and art, संप्रेषण एवं संचार के माध्यम, भाषा एवं कला। दूसरा टॉपिक होगा early encounters with hunter gatherers in Africa, Africa में शिकारी संग्राहकों के साथ प्रारंभिक संपर्क। तीसरा टॉपिक होगा hunter gatherer societies from the present to the past, शिकारी संग्राहक समाज वर्तमान से अतीत की ओर। इन टॉपिक्स के अलावा हम cave paintings at Altamira, Hadza group और एपिलॉग को भी देखेंगे। Now this is the time for modes of communication, language and art, संप्रेषण एवं संचार के माध्यम, भाषा और कला। दोस्तों, लिविंग बीइंग्स में ह्यूमंस ही ऐसे हैं जिनके पास अपना लैंग्वेज है। लैंग्वेज के डेवलपमेंट के बारे में कई तरह की बातें होती रहती हैं, कई व्यूज़ हैं। अगर व्यूज़ को देखें तो there are three prominent views for the language and for the development of language. पहला, होमिनिड्स लैंग्वेज में अपने हाव भाव या हाथों के मूवमेंट से इशारे करते थे। नंबर टू, जो वो बोल पाते थे, जिसमें सबसे पहले वो गाने गाए होंगे, गुनगुनाए होंगे, या फिर बोलने के बारे में अ शब्द का इस्तेमाल किया होगा उन्होंने, अ। नंबर थ्री, मनुष्य की वाणी का प्रारंभ, यानी कि जो उन्होंने बोलना शुरू किया, लैंग्वेज बोलना शुरू किया, उसमें वो लोग सबसे पहले बुलाने का काम करते होंगे, सबसे पहले आवाहन करते होंगे, जो नर वानरों में देखा जाता है। कई प्राइमेट्स में भी इन चीज़ों को ऑब्जर्व किया गया है। अर्ली स्टेज में ह्यूमंस बोलने में बहुत ही कम साउंड्स का इस्तेमाल करते होंगे। धीरे-धीरे यही ध्वनियाँ यानी कि यही साउंड्स आगे चलकर लैंग्वेज के रूप में डेवलप हो गई होंगी। दोस्तों, अब सवाल यह उठता है कि स्पोकन लैंग्वेज कब इमर्ज हुई होंगी। ऐसी बातें की जाती हैं कि होमो हैबिलिस के ब्रेन में कुछ ऐसे फीचर्स थे जिनके कारण उनका बोलना पॉसिबल हुआ होगा। इस प्रकार मोस्ट प्रोबेबली लैंग्वेज का डेवलपमेंट आज से लगभग लगभग 20 लाख वर्ष पहले शुरू हुआ होगा।
ब्रेन में सर्टेन चेंजेस आने के अलावा वोकल ट्रैक्ट, स्वर तंत्र का विकास भी उतना ही महत्वपूर्ण था। वोकल ट्रैक्ट का डेवलपमेंट लगभग दो लाख वर्ष पहले हुआ था। इसका संबंध खास तौर पे मॉडर्न ह्यूमन से रहा है। एक सजेशन यह भी है कि लैंग्वेज आर्ट के साथ साथ ही डेवलप हुई होंगी around 40,000 to 35,000 years ago. Spoken language का डेवलपमेंट आर्ट के साथ बहुत ही गहरा रूप से जुड़ा हुआ रहा है, क्योंकि ये दोनों ही कम्युनिकेशन के इंपॉर्टेंट मीडियम हैं, जिससे लोग अपने मन के विचार को सामने रख सकते हैं, प्रेजेंट कर सकते हैं। आइए दोस्तों, अब हम लोग अल्टामिरा के केव पेंटिंग्स को देखते हैं। अल्टामिरा नदर्न स्पेन में लोकेटेड एक केव साइट है। अल्टामिरा की गुफा की छत पर बनी पेंटिंग्स की ओर मार्सेलिनो सैंस डी सोटोला का ध्यान उनकी बेटी मारिया ने नवंबर 1879 में सबसे पहले दिलाया था। मार्सेलिनो एक लोकल लैंड ओनर, साथ ही साथ एक पैशनेट आर्कियोलॉजिस्ट थे। उनकी नन्ही सी बेटी ने गुफा में इधर दौड़ते हुए, खेलते हुए जब अचानक छत की ओर नज़र डाला तो उन्होंने अपने पिता से कहा, पापा पापा देखो बैल। एक बार तो उनके पिता ने बेटी की बात को हंसी में उड़ा दिया, पर तुरंत ही उन्हें यह एहसास हुआ कि छत पर तो सचमुच में कुछ पेंटिंग्स बनी हुई हैं, जिनमें कलर के जगह पर कुछ लेई पेस्ट का इस्तेमाल किया गया है। फिर तो उनका मन उमंग से मानो भर उठा, झूम उठा। वह शॉक्ड हो गए और अगले ही साल उन्होंने एक पुस्तिका में पब्लिश किया और ये 20 सालों तक उनकी खोज के लिए लगातार निष्कर्ष निकालते गए। यूरोपियन आर्कियोलॉजिस्ट ने इस बेस पर इस बात को एक्सेप्ट नहीं किया कि ये पेंटिंग्स इतनी ज़्यादा डेवलप्ड हैं, अच्छी हैं कि एंशिएंट हो ही नहीं सकती। फ्रांस में लोकेटेड लेस्कॉक्स और शोवे की केव्स में और साथ ही साथ स्पेन में लोकेटेड अल्टामिरा के केव्स में जानवरों की कई पेंटिंग्स पाई गई हैं, जो थर्टी थाउजेंड से ट्वेल्व थाउजेंड ईयर अगो के बीच में बनाई गई हैं। इनमें bison, horses, ibex, deer, mammoths, rhinos, lions, bears, panthers, hyenas and owls के पेंटिंग बनी हुई हैं। दोस्तों, इन चित्रों ने जितने उत्तर नहीं दिए उनसे कई अधिक प्रश्न खड़े कर दिए। एग्जाम्पल के लिए कुछ सवाल इस तरह से हैं। इन गुफाओं के कुछ हिस्सों में चित्र क्यों हैं जबकि अन्य हिस्सों में क्यों नहीं? कुछ जानवर कुछ खास जानवरों को ही क्यों चित्रित किया गया है, दूसरे जानवरों को क्यों नहीं? पुरुषों को अकेले, अलग-अलग और समूहों में भी चित्रित किया गया है, जबकि स्त्रियों को केवल समूह में ही क्यों? केवल पुरुषों को ही जानवरों के साथ चित्रित किया गया है, स्त्रियों को कभी नहीं, क्यों? जानवरों के समूहों को गुफाओं के उन भागों में क्यों चित्रित किया गया है जहां आवाज़ अच्छी तरह पहुंचती थी? इन क्वेश्चंस के कई एक्सप्लेनेशंस दिए गए हैं। उनमें से एक यह है, चूंकि लाइफ में, जीवन में शिकार का इम्पोर्टेंस था, जानवरों की paintings religious activities, rituals, magic से जुड़ी हुई होती थी। शायद चित्रकारी इसलिए की जाती थी, ऐसी रस्म अदा करने से शिकार करने में सफलता मिले। दूसरा एक्सप्लेनेशन यह दिया गया कि शायद गुफाएं एक वो स्थान थी जहां कई तरह के लोग आके मिलते थे, लोगों के छोटे-छोटे समूह इकट्ठे होते थे, जिसके वजह से कलेक्टिव एक्टिविटीज़ की जा सकती थी। हो सकता है वहाँ के समूह मिलकर शिकार करने की प्लानिंग करते हों अथवा शिकार के तरीके, मेथडोलॉजीज और टेक्निक्स पर एक दूसरे से डिस्कस करते हों, और ये पेंटिंग्स आगे आने वाली पीढ़ियों के लिए इन मेथड्स की जानकारी देने के लिए बनाई गई होंगी। एंशिएंट सोसाइटीज़ के बारे में अभी तक हम लोगों ने जो पढ़ा है वह ज़्यादातर आर्कियोलॉजिकल एविडेंसेस पर बेस्ड है। जाहिर है कि अब भी उनके बारे में जानने के लिए बहुत कुछ बचा है। जैसा कि इस चैप्टर के शुरू में कहा गया था, शिकार करने वाले और फूड कलेक्ट करने वाले आज भी मौजूद हैं, इस तरह की सोसाइटी आज भी हैं। क्या आज के हंटर और गैदरर्स के लाइफ से पुराने सोसाइटी के बारे में कुछ जाना या सीखा जा सकता है? इन्हीं क्वेश्चंस पर हम आगे डिस्कस करेंगे।
Now this is the time for early encounters with hunter gatherers in Africa. Africa में शिकारी संग्राहकों के साथ प्रारंभिक संपर्क। अफ्रीका के कालाहारी डेजर्ट में रहने वाले कुंगशन नाम के एक हंटर गैदरर सोसाइटी के साथ सबसे पहले अफ्रीका के एक पेस्ट्रल ग्रुप के साथ 1870 में पहली बार कांटेक्ट हुआ।
उस व्यक्ति ने इस मुलाकात के बारे में कुछ बताया है। आइए देखें कि उनके कुंगशन के साथ हुए कांटेक्ट के क्या मायने थे। सबसे पहले जब हम इस इलाके में आए तो हमने देखा कि वहाँ बालू की सतह पर अजीब किस्म के पैरों के निशान बने हुए थे। हमने आश्चर्यचकित होकर सोचा कि ये लोग कैसे होंगे। ये लोग हमसे बहुत घबराते थे और जब कभी हम उनके आसपास जाते थे तो ये भागकर कहीं छिप जाते थे। हमें उनके गांव मिले, लेकिन उन्हें हमेशा सुनसान पाया, क्योंकि जब कभी वे अजनबी लोगों को देखते थे तो इधर-उधर भागकर झाड़ियों में छिप जाते थे। हमने मन ही मन कहा, अरे यह तो अच्छी बात है, ये लोग हमसे डरते हैं, वे कमज़ोर हैं और हम आसानी से उन पर शासन कर सकते हैं। इस तरह हमने उन पर अपना शासन स्थापित किया। इनमें कोई झगड़ा या खून खराबा नहीं हुआ। Let us look about anthropology. मानव विज्ञान एक ऐसा विषय है जिसमें मानव संस्कृति और मानव जीव विज्ञान के उद्विकासीय पहलुओं का अध्ययन किया जाता है। हादजा ग्रुप। हादजा शिकारियों तथा संग्राहकों यानी कि हंटर्स और गैदरर्स का एक छोटा सा ग्रुप है जो लेक इयासी, एक खारे पानी की झील के आसपास रहते हैं। ईस्टर्न हादजा का एरिया ड्राई और चट्टानी है, जहां घास, कांटेदार झाड़ियां और एकेशिया के प्लांट्स पाए जाते हैं। लेकिन यहाँ जंगली खाने पीने की सामान भरपूर मात्रा में मिलती है। ट्वेंटी सेंचुरी के शुरुआत में यहाँ अलग-अलग तरह के जानवर भी बेशुमार संख्या में थे। यहाँ के बड़े जानवरों में हाथी, गेंडे, भैंसे, जिराफ, जेब्रा, वाटरबक, हिरन, चिंकारा, खाकदार जंगली सुअर, बबून बंदर, शेर, तेंदुए और लकड़बग्घे जितने आम हैं, उतने ही आम छोटे जानवरों में शाही मछली, पॉर्क्यूपाइन, खरगोश, गीदड़, कछुए और अनेक प्रकार के जानवर हैं। हादजा ग्रुप के लोग हाथी को छोड़कर बाकी सभी किस्म के जानवरों का शिकार करते हैं और उनका मांस खाते हैं। यहाँ शिकार के भविष्य को कोई खतरा पैदा किए बिना, यानी कि सस्टेनेबल डेवलपमेंट को अपना करके नियमित रूप से रेगुलर वे में जितना मांस खाया जाता है उतना दुनिया के किसी भी ऐसे भाग में नहीं खाया जा सकता जहां ऐसे हंटर गैदरर सोसाइटी के लोग रहते हैं या फिर रहते थे। वेजिटेबल फूड में कंदमूल, बेर, बाओबाब पेड़ के फल जो आम लोगों को अक्सर दिखाई नहीं देते,
और ये वो फल हैं जो बारिश के कमी वाले साल में भी अच्छे खासे मात्रा में उपलब्ध होते हैं। जिस तरह का वेजिटेबल फूड बारिश के छः महीनों में अवेलेबल होता है, वह ड्राई सीज़न में मिलने वाले फूड से अलग होता है, लेकिन वहाँ फूड की कोई कमी नहीं रहती। यहाँ पाई जाने वाली सात तरह की जंगली मधुमक्खियों के शहद और सूढ़ियाँ, जिन्हें ग्रब्स भी कहा जाता है, को बड़े ही चाव से खाया करते हैं। लेकिन इन चीज़ों की अवेलेबिलिटी हमेशा एक जैसी नहीं रहती, मौसम के अनुसार हर वर्ष बदलती रहती है। रेनी सीज़न में पानी के स्रोत हर जगह मिल जाते हैं, अवेलेबल होते हैं, लेकिन ड्राई रीजन में ये बहुत कम रह जाते हैं। हादजा लोग यह अच्छी तरह से समझते हैं कि अगर ज़्यादा से ज़्यादा पाँच छः किलोमीटर की दूरी तक पानी मिल जाए तो उनका काम चल सकता है। इसीलिए उनके शिविर यानी कि उनके घर आमतौर पे वाटर सोर्सेस से एक किलोमीटर की दूरी में ही रहते हैं। आप देख सकते हैं, देखे जा सकते हैं। देश के कुछ हिस्से में घास के खुले मैदान हैं, लेकिन हादजा कम्युनिटी के लोग वहाँ कभी अपने कैंप्स नहीं लगाते। उनके कैंप्स पेड़ों या फिर चट्टानों के बीच, बल्कि वे पेड़ों और चट्टानों को ज़्यादा तरजीह देते हैं और वहीं अपने कैंप्स लगाते हैं जहाँ ये दोनों सुविधाएं उपलब्ध हों। ईस्टर्न हादजा ग्रुप के लोग ज़मीन और उस रिसोर्सेस पर अपना अधिकार नहीं जताते। कोई भी व्यक्ति जहाँ कहीं भी चाहे रह सकता है, पशुओं का शिकार कर सकता है, कहीं पर भी कंदमूल, फल और शहद इकट्ठा कर सकता है और पानी ले जा सकता है। इस संबंध में हादसा प्रदेश में उन पर कोई भी प्रोहिबिशन, प्रतिबंध नहीं होता है। अपने इलाके में शिकार के लिए अबंडेंट मात्रा में एनिमल उपलब्ध होने के बावजूद भी हादजा कम्युनिटी के लोग अपने फूड के लिए मेनली जंगली साग सब्जियों पर ही डिपेंडेंट होते हैं। मोस्ट प्रोबेबली उनके फूड का 80% तक वेजिटेबल फूड से कंप्लीट होता है और शेष बचा हुआ 20% वो मांस और हनी, शहद से पूरा करते हैं। नमी के मौसम में हादजा लोगों के कैंप आमतौर पर छोटे-छोटे और दूर तक फैले हुए होते हैं, यानी कि बारिश के मौसम में, जबकि ड्राई रीजन में सूखे के मौसम में पानी के स्रोत के आसपास वाटर सोर्सेस के आसपास उनके कैंप्स होते हैं और घने बसे हुए होते हैं। सूखे के मौसम में भी यानी ड्राई टाइम में भी उनके यहाँ फूड की कोई कमी नहीं रहती। एक एंथ्रोपोलॉजिस्ट जेम्स वुडवर्न के द्वारा 1960 में ये एक्सप्लेनेशन दिया गया था। Now this is the time for hunter gatherer societies from the present to the past. शिकारी संग्राहक समाज वर्तमान से अतीत की ओर। जैसे जैसे एंथ्रोपोलॉजिस्ट द्वारा किए गए स्टडीज से आज के हंटर गैदरर के बारे में हमारा नॉलेज बढ़ा है, हमारे सामने यह क्वेश्चन खड़ा हो गया है कि क्या अभी के हंटर गैदरर सोसाइटी के बारे में अगर हम कुछ जानते हैं तो क्या एंशियंट टाइम के हंटर गैदरर सोसाइटी के लोगों के बारे में इंफॉर्मेशन रिकंस्ट्रक्ट किया जा सकता है? इस मुद्दे पर इस समय दो प्रोमिनेंट कॉन्ट्राडिक्टरी आइडियोलॉजीज चल रही हैं। एक और स्कॉलर्स का एक ग्रुप ऐसा है जिन्होंने आज के हंटर गैदरर सोसाइटी से प्राप्त किए गए स्पेशल फैक्ट्स और डेटास को सीधे एंशियंट टाइम के आर्कियोलॉजिकल फॉसिल्स को एक्सप्लेन करने के लिए यूज़ कर लिया है। एग्जाम्पल के लिए कुछ आर्कियोलॉजिस्ट का कहना है कि आज से 20 लाख साल पहले होमिनिड लोकेशन जो तुर्काना लेक के किनारे लोकेटेड है, मोस्ट प्रोबेबली एंशियंट ह्यूमन के शिविर या निवास स्थान यानी कि कैंप्स थे, जहां वे ड्राई रीजन में आकर रहते थे। इसी तरह से आज के हादजा और कुंग सैन सोसाइटी के लोग भी रहते हैं। दूसरी ओर कुछ ऐसे स्कॉलर्स हैं जो यह महसूस करते हैं कि एथनोग्राफिकल फैक्ट्स और डेटा का यूज़ करके एंशियंट सोसाइटी को समझने के लिए इसका इस्तेमाल नहीं किया जा सकता, क्योंकि दोनों चीज़ें एक दूसरे से बिल्कुल अलग हैं। फॉर एग्जाम्पल, आज के हंटर गैदरर सोसाइटी हंटिंग और गैदरिंग के साथ-साथ कई अदर इकोनॉमिकल एक्टिविटीज़ में भी लगी हुई हैं, जैसे जंगलों में पाई जाने वाली छोटी-छोटी चीज़ों को एक्सचेंज करके बार्टर सिस्टम के ज़रिए ट्रेड करते हैं, या फिर पड़ोस के किसानों के खेतों में मजदूरी करते हैं। इसके अलावा ये सोसाइटी ज्योग्राफिकल, पॉलिटिकल और सोशल यानी कि सभी पॉइंट ऑफ व्यू से मार्जिनलाइज्ड हैं, हाशिए पर हैं। वे जिन परिस्थितियों में रहते हैं वह एंशिएंट ह्यूमन की अवस्था से बहुत ही ज़्यादा अलग है।
एथनोग्राफी में कॉन्टेम्प्ररी एथनिक ग्रुप का एनालिटिकल स्टडी किया जाता है। इसमें उनके रहन सहन, खान पान, लाइवलीहुड के साधन, technology, gender roles, rituals, political institutions और सोशल कस्टम्स के बारे में अध्ययन किया जाता है, यानी स्टडी की जाती है। एक अलग प्रॉब्लम यह है कि आज के हंटर गैदरर सोसाइटी में आपस में भी बहुत ज़्यादा डिफरेंसेस हैं। कई मुद्दे पर तो आपस में कॉन्फ्लिक्ट तक दिखाई देते हैं। जैसे वे सब समाज हंटर और गैदरर को अलग-अलग इम्पोर्टेंस देते हैं, उनके आकार भी अलग-अलग हैं, यानी कि कुछ हंटर गैदरर सोसाइटीज़ बड़े हैं और कुछ हंटर गैदरर सोसाइटी छोटे हैं। इवन उनके एक्टिविटीज़ में भी बहुत ज़्यादा डिफरेंसेस पाए जाते हैं। फूड कलेक्ट करने के मामले में लेबर का डिस्ट्रीब्यूशन भी ऐसा है कि जिसमें आम सहमति नहीं है। That means आज भी ज़्यादातर फीमेल्स ही खाने पीने की सामग्री जुटाने का काम करती हैं। मेल आज भी शिकार ही करते हैं, लेकिन ऐसे सोसाइटीज़ के भी एग्जाम्पल्स मिले हैं जहां फीमेल्स और मेल दोनों ही हंटिंग के साथ-साथ गैदरिंग भी करते हैं और टूल बनाने का भी काम करते हैं। स्थितियां जो कुछ भी हो दोस्तों, इस बात से इनकार नहीं किया जा सकता कि ऐसे सोसाइटीज़ में फीमेल्स भी भोजन कलेक्ट करने में अपना इम्पॉर्टेंट कंट्रीब्यूशन प्ले करती हैं, इम्पॉर्टेंट रोल प्ले करती हैं। मोस्ट प्रोबेबली इस बात से यह इंश्योर होता है कि आज के हंटर गैदरर सोसाइटी में मेल फीमेल दोनों के रोल एक समान ही होते हैं। मोस्ट प्रोबेबली इसमें समाजों के अंदर कुछ डिफरेंसेस हैं। अभी की स्थिति ऐसी होने पर एंशिएंट सोसाइटी के बारे में कोई कंक्लूजन निकालना बहुत ही ज़्यादा कठिन कार्य है। दोस्तों, अब हम इस चैप्टर के एपिलॉग पर आ गए हैं, यानी कि उपसंहार पर आ गए हैं। लाखों साल तक मानव जंगली जानवरों का शिकार करके, जंगली पेड़ पौधों को कलेक्ट करके अपना जीवन चलाते रहते थे। फिर भी दस हज़ार से पैंतालीस सौ साल पहले तक दुनिया के अलग-अलग एरियाज में रहने वाले लोगों ने कुछ जंगली पौधों को अपने उपयोग के लिए उगाना और जानवरों को टेम करना यानी पालतू बनाना सीख लिया।
इसके फलस्वरूप एग्रीकल्चर
और लाइव स्टॉक जैसे
काम उनके लाइवलीहुड में शामिल हो गए। इधर उधर बिखरे हुए फूड स्टफ को कलेक्ट करने के बजाय उन्होंने एग्रीकल्चर के ज़रिए, खेती के ज़रिए खुद अपना भोजन बनाना शुरू कर दिया, अपना भोजन पैदा करना शुरू कर दिया। यह एक रिवॉल्यूशनरी कदम था, मगर उस समय यह चेंजेस, ये परिवर्तन क्यों आए? लगभग 13,000 इयर्स अगो तक जो लास्ट आइस एज था उसका अंत हो गया। उसके साथ ही पहले की अपेक्षा, पहले के तुलना में अनाज उगाने के लिए मौसम बिल्कुल सही हो गया, फेवरेबल हो गया। ज़्यादा तापमान था, टेम्परेचर अधिक थी, नम मौसम, ह्यूमिड क्लाइमेट थी। इसके वजह से जंगली जौ यानी कि बार्ली और गेहूं यानी कि वीट को उगाया जाना शुरू हो गया। आप इंडस वैली सिविलाइजेशन में इसको अच्छे से समझ सकते हैं। साथ ही साथ कुछ खुले जंगल और घास के मैदान भी बढ़ते चले गए। जंगली भेड़ों, बकरियों, जानवरों, सुअरों और गधों की संख्या में भी वृद्धि होती चली गई, बढ़ते चले गए। इससे यह पता चलता है कि मानव समाज धीरे-धीरे ऐसे इलाकों को ज़्यादा पसंद करने लगे जहां इन जंगली घास फूस और जानवरों की संख्या बहुत ज़्यादा थी। इसके अलावा अब पहले से काफ़ी बड़े ग्रुप्स ऐसे इलाकों में वर्ष ज़्यादातर हिस्सों में अस्थायी रूप से रहने लगे, स्टेबल होके रहने लगे, क्योंकि अब उन्हें खेती करना था। तो आपको पता है कि कोई भी खेती करेंगे तो 3-4 महीने तो फसल उगने में लग जाएगा, तो उन्हें जानवरों से इन फसलों को बचाना पड़ता था। तो अब उन्हें एक जगह रहना मजबूरी हो गई, जिससे एक सोसाइटी का, एक ऑर्गेनाइज सोसाइटी का जन्म हुआ। एक साथ रहने से लोगों की आबादी भी बढ़ने लगी और इसीलिए अब फूड ज़्यादा प्रोड्यूस करने का दबाव भी बढ़ने लगा। मोस्ट प्रोबेबली इसी वजह से वे कुछ खास किस्म के पौधों को उगाने और जानवरों को पालने की प्रक्रिया शुरू कर दिया उन्होंने। इससे यह स्पष्ट होता है कि climate change, pressure of population, कुछ खास किस्म के प्लांट्स जैसे कि गेहूं, जौ, चावल, मोठ, बाजरा और जानवरों में जैसे भेड़, बकरी, मवेशी, गधे और सुअर की जानकारी उस समय मनुष्य की डिपेंडेंसी के साथ साथ कई ऐसे फैक्टर्स थे जिससे मिलकर के ऐसा चेंज आया जिससे सोसाइटी अब सिविलाइज्ड होनी शुरू हो गई। जो पहले लोग नोमैडिक ट्राइब्स की तरह इधर उधर घूमते थे, घुमंतु हुआ करते थे, अब वो एक जगह रुक करके सिविलाइज सोसाइटी में कन्वर्ट होना शुरू हो गए।
एक ऐसा रीजन जहां आज से लगभग दस हजार साल पहले खेती यानी कि एग्रीकल्चर और पशुचारण यानी कि पैस्टोरलिज्म स्टार्ट हुआ। यह फर्टाइल क्रिसेंट यानी ओवर अर्धचंद्रकार क्षेत्र मेडिटेरेनियन सी से लेकर ईरान में जाग्रोस माउंटेन रेंज तक फैला हुआ था। एग्रीकल्चर चालू होने से लोगों ने एक जगह पर पहले से ज़्यादा लंबे समय तक अब टिकना शुरू कर दिया। इस प्रकार गारे, कच्चे ईंटों और पत्थरों से भी अब परमानेंट स्टेबल घर बनाए जाने लगे। यह आर्कियोलॉजिस्ट के द्वारा प्राप्त एंशिएंट विलेज के कुछ एविडेंसेस हैं। एग्रीकल्चर और लाइव स्टॉक से कई बड़े चेंजेस स्टार्ट हुए, जैसे मिट्टी के ऐसे बर्तन बनाना जिसमें अनाज और कई और चीज़ों को रखा जा सके और इसमें खाना पकाया जा सके। इसके अलावा पत्थर के नए तरह के टूल्स का इस्तेमाल होने लगा, जैसे प्लो, हल जैसे अन्य उपकरण खेती के काम में आने लगे। धीरे-धीरे लोग तांबा और रांगा यानी कि कॉपर और टिन जैसी धातुओं से परिचित हो गए, मेटल्स से परिचित हो गए। मिट्टी के बर्तन बनाने और ट्रांसपोर्टेशन के लिए चक्के का इस्तेमाल होने लगा। चक्का का इस्तेमाल एक रिवोल्यूशनरी इन्वेंशन था। लगभग पाँच हजार साल पहले इससे भी ज़्यादा संख्या में लोगों के समूह एक साथ शहरों में रहने लगे। ऐसा क्यों हुआ और शहरों और अन्य बस्तियों में क्या अंतर है, ऐसे ही प्रश्नों का उत्तर जानने के लिए हम आगे चैप्टर टू को पढ़ेंगे। दोस्तों, इस चैप्टर के बाकी हिस्से पार्ट वन और पार्ट टू में हैं। दोस्तों, अगर आपको हमारा यह प्रयास अच्छा लगा हो तो हमारे इस चैनल को खूब प्यार दें, लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, कमेंट करें, बेल आइकन प्रेस कर लें ताकि जब वीडियोस अपलोड हों तो आपको नोटिफिकेशन तुरंत मिल जाए। फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद।